अस्सलाम वालेकुम friends, welcome back to Top Smarties drama serial Behroop. Taimur तो बहुत ही ज़्यादा अक्लमंद निकला। अब यहाँ पर जो डॉक्टर राबिया से जाकर मुलाकात कर ली तो हर शक उसका दूर हो गया, दूध का दूध और पानी का पानी हो गया। अब वो समझ जाता है कि फलक बिल्कुल बेकसूर है, बेगुनाह है, सारा कसूर इस किंजा का है और किंजा क्यों ये सब कर रही है अब तैमूर बाखूबी सोच सकता है, समझ सकता है। सिर्फ दौलत के नशे की वजह से ही तो किंजा ये सब कुछ करती है। डॉक्टर राबिया से मिलने के बाद बहुत ही परेशानी के आलम में जब तैमूर घर आता है तो किंजा आते ही उसे लेकर ऐसे बैठ गई जैसे वही उसकी बेगम हो और कहने लगी, तुमने मुझे बताया नहीं कि सुहेल इस्लामाबाद गए हैं, वो तो उनकी कॉल आ गई, वरना मैं तो सारी रात बहुत परेशान रहती। अब परेशानी तो इसको बस झूठी कसम की है। अब तैमूर इसको बता ही देता है, मैं डॉक्टर राबिया से मिलकर आ रहा हूँ और उन्होंने मुझे सब कुछ सच सच बता दिया। किंजा के यहाँ पर भी ड्रामे स्टार्ट हो गए और यहाँ पर भी वो सारा मलबा फलक पर डालने की कोशिश करती है, लेकिन तैमूर बच्चा नहीं, सूझबूझ रखता है। वो जानता है कि उस हॉस्पिटल में किंजा ही जाती थी, फलक नहीं, इसलिए वो अब फलक पर एतबार करेगा और किंजा को ही शक की निगाह से देखेगा। किंजा ने तो बस ड्रामा स्टार्ट कर दिया, रोना धोना शुरू कर दिया कि फलक अब इस हद तक भी गिर सकती है, मैं और मेरे बच्चे इसके साथ महफूज नहीं। अब तो तुम्हें फैसला करना होगा तैमूर। तैमूर भी हैरान कि कौन सा फैसला करना होगा, तो वो हुक्मन कहती है, या तो इस घर में मैं रहूँगी और या तुम्हारी बीवी। ये कहते हुए अपना फैसला सुनाकर तो वह कमरे में चली गई। फलक जानती ही नहीं कि तैमूर को सब कुछ पता चल गया, इसलिए तो किंजा भाभी की जाकर मिन्नतें करने लगी, ऐसे ना करे, मैं कहाँ जाऊँगी, आप जानती हैं मैंने कुछ नहीं किया। लेकिन किंजा कहाँ इसकी कुछ सुनेगी। इतराते हुए कहने लगी, सुबह होते ही यहाँ से चली जाना, वरना धक्के देकर यहाँ से निकलवाऊंगी। अब फलक तैमूर के पास भी जाती है और कहने लगी, अगर आपका यही फैसला है तो मुझे बता दे, मैं एक मिनट भी यहाँ पर नहीं रुकूंगी। तैमूर तो सब कुछ जान चुका है। उसका हाथ पकड़ते हुए कहने लगा, अगर मेरा ये फैसला ना हुआ तो, अगर मैं ये ना चाहता हुआ तो। अब फलक तो सिर्फ उसको देखती रह जाती है। फलक के पास इस टाइम कोई सबूत नहीं जिससे वो अपनी बेगुनाही को साबित कर सके, लेकिन जो मामला उसने अपना कुदरत के हवाले किया था, कुदरत ने उसे बेगुनाह साबित कर दिया। तैमूर को पता चल चुका है कि गुनहगार कौन तो बेगुनाह कौन। दूसरी तरफ हम देखेंगे सोनिया अपनी माँ को छोड़कर सुहेल के साथ इस्लामाबाद चली गई, क्योंकि सुहेल की वहाँ पर मीटिंग थी और फिर इनका हनीमून भी तो होना था। इसी सिलसिले में वो माँ को छोड़कर जाती है। माँ पीछे अकेली बहुत परेशान है, जुल्फ़ी के ख्यालों में ही गुम है, तो ऐसा लगा जैसे जुल्फ़ी किसी मुसीबत में है, मुश्किल में है। तो सोनिया को आवाज़ देने लगी, मेरा बच्चा किसी मुश्किल में है, मुसीबत में है, बचा लो उसे। माँ रोती रही, सोनिया सोनिया को आवाज़ें लगाती रही, लेकिन सोनिया तो यहाँ पर मौजूद ही नहीं। ऐसे में माँ को फिर से हार्ट अटैक आएगा और वहीं पर इसकी मौत हो जाएगी। जब सोनिया वापस आएगी तो माँ मर चुकी होगी, जिसकी वजह से किंजा का फैसला तो वहीं का वहीं रह गया, फलक निकलेगी या फिर मैं निकलूंगी।
अब यहाँ पर सोनिया की माँ की मौत की वजह से कोई निकलेगा तो नहीं, लेकिन यहाँ पर सोनिया आकर ज़रूर शिफ्ट हो जाएगी, क्योंकि सोनिया वहाँ पर अकेली नहीं रह सकती। सुहेल ने तो अपनी फैमिली के साथ रहना है, तो सोनिया भी यहीं पर आकर रहेगी, क्योंकि वो अकेले घर में नहीं रह सकती। इसी अब आहिस्ता ही आहिस्ता Kinza को सोनिया और Suhail की शादी का पता चल ही जाएगा, क्योंकि वो भी मियाँ बीवी हैं और एक दूसरे से बहुत मोहब्बत करते हैं, तो छुप छुप कर रोमांस करना तो बनता ही है। तभी Kinza की जब नज़र पड़ेगी तो एकदम से वाह बवेला आ जाएगा इस घर में, तभी तो असल मज़ा आएगा इस ड्रामे में।